हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Suresh Kumar Sharma एक बार फिर से बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने इस चैनल पर। यदि आपके पास कोई भी LIC की पॉलिसी है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपनी LIC पॉलिसी की प्रीमियम रिसिप्ट अपने मोबाइल फोन से कैसे डाउनलोड करते हैं। LIC की पॉलिसी का प्रीमियम आपने खुद जमा किया हो या फिर एजेंट के द्वारा जमा करवाया हो, आपको हमेशा अपनी LIC की पॉलिसी का प्रीमियम जमा होने के बाद उसकी रिसिप्ट को रिसीव जरूर करना चाहिए, क्योंकि यही प्रीमियम रिसिप्ट इस बात का प्रमाण होता है कि आपने अपनी पॉलिसी का प्रीमियम जमा कर दिया है। तो यदि आपकी भी पॉलिसी का प्रीमियम जमा हुआ है परंतु आपको अभी तक उसकी रिसिप्ट नहीं मिली है, तो आइए जानते हैं कि अपने मोबाइल फ़ोन से अपने घर पर बैठे केवल एक क्लिक कर कर आप किस तरीके से अपनी पॉलिसी की प्रीमियम रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा, जिसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर के सर्च बॉक्स में टाइप करना है LIC कस्टमर। जैसे ही आप ये लिखकर सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने LIC कस्टमर नाम से एप्लीकेशन आ जाएगी। इसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लीजिए। तो हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुकी है। अब इसके बाद इसे यहाँ से ओपन कर लीजिए। यदि आपने LIC कस्टमर पोर्टल के अंदर पहले कभी भी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको सबसे नीचे वाला option new user registration select करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से ये फॉर्म आ जाता है। आपको इसमें अपनी सारी डिटेल डालकर LIC कस्टमर पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करना होगा, क्योंकि जब तक आप LIC कस्टमर पोर्टल में रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे तब तक आप LIC कस्टमर पोर्टल की इस एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन नहीं हो सकते। हमने इस पर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि आप LIC कस्टमर पोर्टल में किस तरीके से रजिस्ट्रेशन कर कर अपना यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। आपको हमारा ये वीडियो हमारी LIC की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जिसे देखकर आप LIC कस्टमर पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। LIC कस्टमर पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यहाँ रजिस्टर पोर्टल यूजर पर क्लिक करना है। आपको यहाँ ऊपर अपना यूजर आईडी और नीचे पासवर्ड और नीचे डेट ऑफ बर्थ डालकर साइन इन पर क्लिक कर देना है। साइन इन पर क्लिक करते ही आप LIC कस्टमर पोर्टल की मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर साइन इन हो जाएंगे। आप यहाँ ऊपर अपनी सारी पॉलिसीज देख सकते हैं। आपको यहाँ पर नीचे बेसिक सर्विसेज पर क्लिक करना है। अब इस तरीके से आपके सामने लिस्ट ओपन हो जाएगी। आपको सबसे ऊपर वाले ऑनलाइन पेमेंट रिसिप्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ से सबसे पहले अपना फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट कर लेना है कि आपको किस साल की LIC की प्रीमियम रिसिप्ट डाउनलोड करनी है। जिस तरीके से हम अपनी LIC की प्रीमियम रिसिप्ट जो डाउनलोड करना चाहते हैं वो 2021 और 2022 की डाउनलोड करना चाहते हैं, तो हम यहाँ से 2021-2022 फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट कर लेंगे। फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट करते ही आपके सामने नीचे यहाँ पर आपकी वो सारी पॉलिसी शो हो जाएंगी जिन पॉलिसीज की प्रीमियम रिसिप्ट आपकी डाउनलोड करने के लिए अवेलेबल होंगी। इसके बाद आपको यहाँ पर कैटेगरी पर क्लिक करना है। कैटेगरी पर क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर वाला ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लीजिए renewal premium revival premium receipt का।
आप इसे सिलेक्ट करेंगे तो आपने जो पॉलिसी का प्रीमियम अभी जमा किया है उसकी रिसिप्ट डाउनलोड कर सकेंगे। इसके बाद नीचे आपको सिलेक्ट ऑल पर क्लिक कर देना है और उसके बाद सबसे नीचे आप देखेंगे तो आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, जिस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी प्रीमियम रिसिप्ट डाउनलोड होकर आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर इस तरीके से पीडीएफ में ओपन हो जाएगी। इस रिसिप्ट के सबसे ऊपर लिखा होता है ट्रांजैक्शन नंबर और उसके नीचे डेट और उसके नीचे पॉलिसी नंबर और उसके नीचे लिखा होता है renewal premium receipt और उसके नीचे आप देखेंगे तो आपने कितना प्रीमियम जमा किया है वो लिखा होता है और उसके नीचे आपका नाम, आपका पॉलिसी का नंबर और कब आपको पॉलिसी जमा करनी है, ये सारा कुछ यहाँ पर आपकी इस पॉलिसी की रिसिप्ट के ऊपर आपको लिखा हुआ दिखाई दे जाएगा। सबसे नीचे आएंगे तो आपका यहाँ पर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सब कुछ लिखा हुआ आपको शो कर जाएगा। अब आप इस रिसिप्ट को जहां भी शेयर करना चाहें वहां शेयर कर सकते हैं। यदि आप किसी को भेजना चाहते हैं इस रिसिप्ट को तो भेज सकते हैं। यदि आप प्रिंट आउट निकलवाना चाहते हैं तो आप इसका प्रिंट आउट भी निकलवा कर अपने पास रख सकते हैं।
सो आई होप फ्रेंड ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा। LIC से रिलेटेड और ज़्यादा बेहतरीन वीडियोस के लिए आप हमारी LIC की प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बराबर में बेल का आइकॉन है उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम इस चैनल पर अपना कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। यदि चैनल सब्सक्राइब किया हुआ तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।